कि नमस्कार दोस्तों मैं हूं देवकु स्वाह और मेरा यूट्यूब चैनल मेकैनिक ग्रूप में आप सभी लोग का सवागत है तो आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि कि यह सीवी 3DX 2007 मॉडल का डिफ्रेंशल कैसे डिस्मेंटल करते हैं और किसके करण हमने डिफ्रेंशल को डिस्मेंटल किया हुआ है क्या तीकत इसके बारे मैं इस्टेफ बाई स्टेफ आप बताऊंगा अगर मेरे चैनल पहली बारा है तो चैनल सब्सक्राइब अबस्करें यह डिस利्माज करें अगर करें शली दोस्तों देख सकते हैं हमने प्लेंटी हपको पहले है एक तरब को खोल लिया है और उसके बाद इसे ऐसेues तरब को खोलेंगे देख सकते हैं हमने डिफ्रेंश या को उसको डाउन कर लिया है उतार लिया है और उसके बाद ग्uit हम म dellaल अब को खोल के दिखाएंगे सबसे पहले हम जो अपना डिफरेंशियल है जहां पर क्राउन फिटिंग होता है वह आपको दिखाते हैं दे सकते हैं जो दो इसमें पाइप लगे हुए है एडाप्टर दोनो एक प्रेसर और एक से आइल जाता है जो ब्रेक का काम करता है और हम इसमें ब्रेक नहीं लग रहे तो इसके करन हमने इसको खोला हुआ है ओपन किये हैं अगर दोस्तों मेरे चैनल पहली बार है तो चैनल के बार सब्सक्राइब अबस्य करें चलिए हम आपको खोल की दिखाते हैं जे सकते हैं एक तरफ को प्रेट्री हब खोला हुए है और द बता नहीं हो तो हम बता देते हैं कि आइल इसमें 12 लिटर लगता है डिफरेंशियल में और दोनों तरह प्रेट्री हब में डेले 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 डालते हैं आइल अपना पूरा खराब हो चुका है चलिए दूसरी साइट का भी अपना प्रेट्री हब कुल चुका है हम इसको बाहर निकाल लेते हैं दे सकते हैं इधर से भी आइल डेन कर दिये हैं कि और इसके बाद में दिखाते हैं कि समीत दे कत ने हैं देशकते हैं पि अबने तीनों से लिए एकक्सल भी ऑर रर है एई एक स WR अगया एक बार देख़ देख लेते हैं talk MGroup prosperous a cup क्रेकर और पार कि को दिक्वत नहीं हैं देशकते हैं में में कोई बिक्वत देशकते हैं जो दोस्तों चार होल आपको दिख रहे हैं, एक ब्रिक का है और एक एर निकालने का. चलिए अब हम बोतल को खूल लेते हैं दोनों साइट की. कि दोस्तों अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही हो देख लाइक जरूर करें और जाद जाद शेयर करें अपने दोस्तों तक पहुंचाएं करें दोस्तों हम दोनों बोतलों को फोल लेते हैं कि उसके बाद में हम आपको दिखाते हैं आंगे कि क्या क्या होता है इसमें और कैसे वर करता है कि अ यद्यंक्र सब्सक्राइब करें विद्वी इसमें पार म्मीशिकार दिल आपको हम दोस्ताइब हैं दिक्सलेट जिसमें क्लेश्पर नाट होती हैं य spray माढ़ गज़िके से देख सकते हैं हम खुश ब्लेट को भाछ निकाल लेते हैं देह सकते हैं दोस्तों और डिक्स ब्लेट व्लेट गई उसी में रखी वुई है इसमें कोई लिखकत ने है लिखले पके देटें हैं उसी करह है हो आप आप जूस्य साइट की खोल कर दिखाएंगे आपको यह में कोई दिक्कत तो नहीं है देख सकते हैं दोस्ते एक बार आपको फिर पता देता हूं कि एक साइड नौ प्लेट पांच क्लग प्लेट और टीक्स प्लेट लगी होती है देख सकते हैं इस तरह दुश्य तरब भी हमने खोल लिया है कि देख सकते हैं दोस्तों ब्रेक पिश्टन है इसको हम बाहर निकालेंगे जो कि इसमें तीन इलंकी बोल्ट लॉक्ट करकले होते हैं उसको खोलेंगे इसके बाद में प्लेट निकलेगी तभी अपना पिश्टन बाहर निकलाएगा दोनों साइड दो ब्रेक पिश्टन होते हैं और उनके अंदर छोटी-छोटी और होती इनर राउटर को चलिए हम सबसे पहले तीन एलेंग की बोल्ट को खोल लेते हैं और उसके बाद कि दिखाएंगे किसका अपना ब्रेक काम नहीं करा तो ब्रेक नहीं लग रहा था कि दे सकते हैं दूसरी साइट का भी हम बोतल को खोल लेते हैं और इसमें भी देख लेंगे क्लेश प्लेट और डिक्स प्लेट जो है वह तो डेमेज नहीं हुई है या खराब तो नहीं हुई है कि देख सकते हैं दोस्तों हमने दूसरी साइट का भी बोतल को खोल लिया है देख लेते हैं देख सकते हैं दोस्तों एक लिश्प्लेट है और नीचे जो है डिश्प्लेट देख सकते हैं हलका सा गयर की टीद कटी हुए लेकिन वह अभी चल्दा आएगा उससे कोई दिक्कत नहीं है देख सकते हैं अब लोग दोस्तों चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल का वस सब्सक्राइब करें और हमें कमंट करके वस बताएं देख सकते हैं दोस्तों कि यहां बेक लॉक बोल्ड लगव है और ब्रेक कैसे काम करता हम उसके बारे में आपको पता देते हैं जब हम यह पाइप से प्रेसर जाता है तो पिश्टेन अपना अंदर बहार होता है उसी से ब्रेक काम करता है और ब्रेक किस लिए नहीं लग रहा था वह हम अभी दिखा आपको घोलेद के प्लेट खुल लाए उसके बाद में आपको पताशल आएगा किसके करणार हम ने जखोल रहा है और ब्रेक नहीं लग रहा था हम दस नमबर अलंकी वर्ट हाट नमबर रिखे और कि उद्य फिस्टन बाहर निका लेंगे और दोस्ति इसी के अंदर आपको दिख रहा है, वो crown को setting करने के लिए है, और जो bearing है, वो crown की है, ہیں दोनों करोज़ा हम crown को set करते हैं, पिन्जिन को, तो अब डायर करना पड़ता हलका, उपर निचे टाइड करना पड़ता है देख सकते हैं हमने प्लेट को खोल लिया है चलिए हम प्लेट को बहार निकाल के दिखाते हैं आपको और फिर पिस्टन को दिखाएंगे कि पिस्टन कैसे अपना जाम हो गया है और प्रेसर जाने के बाद भी ब्रेक काम नहीं करता बाहर निकालेंगे और फिर ओर इंग दिखाएंगे की ओरर के लगी है जो की ओरिंग पूरी तरह से楽ाश चूकी है जो प्षिक ओं करेंगे इसी करन अपना ब्रेक काम नहीं कर रहा है ब्रेक कंशिजा रहां से लिए दोस्तों हम पिस्टन को निकाल देते हैं कि देख सकते हैं पिस्टन अपना अलका बाहर की तरफ आ रहा है कि देख सकते हैं दोस्ते इस चकनेट है जिससे हम क्रावन को सेट करते हैं कि रॉप देख सकते हमने पिस्टन को निकालिः आदेके दोस्ते इसमें दो नहीं लगी हुई है एक समाल और एक प्राप बड़ी मतलब की एक चोटी अब बड़ी दोनों आरी पूरी सीज हो चुकी है जाम और इसमें देख सकते हैं अलकिल की बावी आ चुकी है पिश्टन अपना अपडाउं नहीं हो रहा इसी करन अपना ब्रेक काम नहीं कर रहा था चलिए दोस्तों हम अब इस तरह दूसरी साइट को भी आपको दिखाएंगे कि दूसरी साइट में क्या दिक्कत थी दूसरे साइट के भी हम अब रेक पिश्टन को निकाल लेते हैं इस अपने ओरी है दोस्तों यह अब रीग पुरी तरह से डेमेज हो चुकी है और पिश्टन भी अपना सीज हो चुका इसके कारण अपना ब्रेक काम नहीं कर रहा था दोस्तों अगर मेरे चैनल पर पहली वा रहा है तो चैनल को सुस्क्राइब अवस करें और हमें कमेंट करके अवस बताएं प्रे like that कुझते हैं दोस्तों आन horror को निकाल लिए यह जो पिस्टन में लगी होती है देश झाल भी कोलर बना हुआ है जहांगे हमको सील current को फिट करना है देशकते हैं क्राउन को क्राउन में कोई दिक्कत नहीं है करने साही से चैट है इसमें कोई दीकत नहीं है कोई सांड था कि देशा क्षोच के हम दूसरे साइट का भी पिश्टन को बाहर निकाल लेते हैं में देशा कर दोस्तों बावरी है है यह लोगी जोशीज हो चुका इसके करने इमाफ हम नहीं कर थे अजय हिन जय भारत दोस्तों मेरे वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर करें सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक आउस से पहुंचाएं धन्नवाद दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों को